हर साल दिसंबर वाले महीने में हम नए साल को हैप्पी बनाने के लिए खूब सारा गाना बजाना करते हैं और दुआ कबूल भी हो जाती है। लेकिन इस बार लगता है 2020 कान से थोड़ा कच्चा है और एक के बाद एक ये हमारी ज़िंदगी बर्बाद करने पे तुला हुआ है। लेकिन वो कहते हैं ना, बुराई के अंदर भी अगर टॉर्च लेकर तलाश करेंगे तो हल्की सी अच्छाई की परछाई नजर आ जाएगी। ठीक वैसे ही 2020 में भी कुछ ऐसी फिल्में रिलीज हुई हैं जिनको देखने के बाद थोड़ी देर के लिए ही सही, लेकिन ये नया साल आपको उतना बुरा नहीं लगेगा। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Deeksha, welcome to Filmi Indian. उनतीस मई को रिलीज हुई पोन मगल वंडल का कनेक्शन एक सीरियल किलर के साथ जुड़ा हुआ है जिसने अनगिनत मासूम बच्चों को किडनैप करके उनको मौत के घाट उतार दिया था। कुछ ऐसा कारनामा जिसको देखने के बाद आपकी आत्मा कांप जाएगी। कहानी में ट्विस्ट आता है जब पंद्रह साल बाद अचानक एक नई नवेली लॉयर अपने पहले ही केस में इस सीरियल किलर को इंसाफ दिलाने की लड़ाई शुरू कर देती हैं, जिसके बाद मर्डर्स का कनेक्शन देश को चलाने वाले कुछ पावरफुल लोगों के साथ जुड़ जाता है। फिल्म को आप amazon prime पे देख सकते हो। एंड में एक सोशल मैसेज भी दिया गया है जिसके बाद इंसानियत से आपका भरोसा उठ जाएगा। दस जनवरी को रिलीज हुई छपाक एसिड अटैक सर्वाइवर लक्ष्मी के ऊपर बेस्ड है, जिनको छोटी सी उम्र में ही इंसान के रूप में छुपे हुए हैवान का सामना करना पड़ा था, जिसने सिर्फ एक ना की वजह से लक्ष्मी के चेहरे पर तेजाब फेंक दिया था। इस बार फिल्म में लड़ाई मालती की है, जो जिंदगी में सबसे बड़ी नाइंसाफी झेलने के बाद कोर्ट का दरवाजा खटखटाती है और पूरे देश में धड़ल्ले से बिक रहे तेजाब को हमेशा हमेशा के लिए बैन कराने का मन बना लेती है। फिल्म को आप हॉटस्टार पे देख सकते हो। कभी सोचकर देखिएगा, जिस जिंदगी से हम रोज छोटी मोटी चीजों के लिए शिकायत करते हैं वो नॉर्मल जिंदगी कुछ लोगों का सबसे बड़ा सपना भी हो सकती है। तीस मई को रिलीज हुई ईब आले ओ सोसाइटी में चलने वाले गरीब अमीर के फर्क को एकदम तमाचे की तरह हमारे चेहरे पर फेंक कर मार देती है। कहानी एक माइग्रेंट वर्कर की है जो नौकरी की तलाश में दिल्ली आ जाता है और पार्लियामेंट के आसपास वाले एरिया में बंदर भगाने का काम करने लगता है। लेकिन जानवर से लड़ाई लड़ते लड़ते एक दिन खुद जानवर बनने के लिए मजबूर हो जाता है, जिसको लोग सोसाइटी रूपी पिंजरे में कैद कर देते हैं। वैसे तो फिल्म को चौबीस घंटे के लिए फ्री में यूट्यूब पर शोकेस किया गया था, लेकिन अब इसके दर्शन करने के लिए आपको अनुराग कश्यप से थोड़ा बहुत जुगाड़ भिड़ाना पड़ेगा। सात फरवरी को रिलीज हुई मलंग का कनेक्शन एक खतरनाक किलर के साथ जुड़ा हुआ है, जो खुल्लम खुल्ला पूरे पुलिस डिपार्टमेंट को चैलेंज करके एक के बाद एक पुलिस ऑफिसर्स को जान से मार रहा है। कहानी में ट्विस्ट आता है जब मर्डर्स के पीछे एक छुपी हुई लव स्टोरी सामने आती है, जिसका तार दो लवर्स के साथ साथ दो पुलिस ऑफिसर्स के साथ भी जुड़ा हुआ है, जो यूनिफॉर्म तो पुलिस की पहनते हैं लेकिन दिमाग किसी शातिर क्रिमिनल से कम नहीं है। फिल्म को आप नेटफ्लिक्स पर देख सकते हो। मजेदार सस्पेंस के साथ साथ एक नए जमाने की लव स्टोरी के दर्शन करने का मौका भी मिलेगा। सात फरवरी को रिलीज हुई दिया एक इंट्रोवर्ट लड़की की कहानी है जो दुनिया के साथ अपने ख्याल बांटने में थोड़ा सा शर्माती है, इसीलिए जब लाइफ में प्यार की एंट्री होती है तो उसको हमेशा हमेशा के लिए खोने का डर उनकी जिंदगी में शामिल हो जाता है। कहानी में ट्विस्ट आता है जब प्यार खुद सामने से इनकी जिंदगी में मेहमान बनने के लिए दरवाजा खटखटा देता है और जिंदगी स्वर्ग से भी ऊपर पहुंच जाती है। लेकिन फिर एंड में ऐसा क्या हुआ कि ये खुद ट्रेन की पटरी पर जान देने के लिए मजबूर हो गई। जवाब आपको amazon prime पे मिलेगा। फटाफट जाइए, वादा करती हूँ दिया जैसी फिल्म आपने पहले कभी नहीं देखी होगी। और हाँ, क्लाइमैक्स के लिए दिल को थोड़ा सा मजबूत कर लेना। बारह जून को रिलीज हुई गुलाबो सिताबो लखनऊ में रहने वाले मिर्जा और बांके की कहानी है जो फातिमा महल के अंदर मजे से जिंदगी बिता रहे हैं। कहानी में ट्विस्ट आता है जब मिर्जा हमेशा हमेशा के लिए किराएदारों से पीछा छुड़ाने का प्लान बनाते हैं और बांके उनके साथ टॉम एंड जेरी वाला खेल खेलने लगते हैं। साफ साफ शब्दों में बोलूं तो फिल्म हर किसी के लिए नहीं है, लेकिन जो स्लो और मीनिंगफुल सिनेमा देखना पसंद करते हैं उनके लिए किसी सरप्राइज से कम नहीं है।
जाइए amazon prime पर फिल्म का टिकट तुरंत मिल जाएगा। पाँच जून को रिलीज हुई चिंटू का बर्थडे इराक में फंसे एक परिवार की कहानी है जो पैसे के लालच में दूसरे देश पहुंच जाते हैं, लेकिन फिर अमेरिका इराक वॉर के बीच में कुछ ऐसे उलझते हैं कि दोबारा इंडिया लौटने का सपना चूर चूर हो जाता है। सब कुछ पीछे छोड़कर ये छोटे बेटे चिंटू का जन्मदिन मनाने की कोशिश करते हैं, लेकिन पार्टी में शामिल हुए दो अमेरिकन सोल्जर्स इनकी खुशियों पर फुल स्टॉप लगा देते हैं। फिल्म के दर्शन आपको जी फाइव पे हो जाएंगे। नाम पे बिल्कुल मत जाना, ये कोई बच्चों वाली फिल्म नहीं है। कुछ सीन्स तो ऐसे भी हैं जिनमें आपका दिल रॉकेट की तरह उड़ सकता है। आपको बची हुई टॉप तीन फिल्मों के बारे में बताऊं उससे पहले कुछ स्पेशल मेंशंस हैं जो इस लिस्ट में जगह तो नहीं बना पाई, लेकिन उनका नाम लिए बिना 2020 की बेस्ट फिल्मों की लिस्ट थोड़ी अधूरी सी रह जाएगी। 20 फरवरी को रिलीज हुई ट्रांस एक मोटिवेशनल स्पीकर की कहानी है जिसे लोग भगवान का दर्जा देते हैं, लेकिन किस तरीके से अंधविश्वास का धंधा करके ये सीधा जमीन से आसमान तक पहुंच जाते हैं वो आपके होश उड़ा देगा। फिल्म आपको amazon prime पर मिल जाएगी। वादा करती हूँ ऐसा सिनेमा आपने पहले कभी नहीं देखा होगा। 24 जनवरी को रिलीज हुई पंगा एक कबड्डी प्लेयर की कहानी है जो देश को मेडल जिताने के सपने देखती हैं, लेकिन फिर कहानी में प्यार की एंट्री होती है और धीरे धीरे जिंदगी की गाड़ी परिवार के बीच में उलझ जाती है। कहानी में ट्विस्ट आता है जब इनका बेटा वापस अपनी माँ से खेल के मैदान पर उतरने की जिद करता है। मेडल मिलेगा या फिर मजाक उड़ेगा, जवाब आपको हॉटस्टार पर मिल जाएगा। इकतीस जनवरी को रिलीज हुई लव मॉकटेल प्यार जैसे कॉम्प्लिकेटेड शब्द को आसान तरीके से समझाने की कोशिश करती है। आदि की जिंदगी में प्यार की एंट्री काफी बार हो चुकी है, लेकिन कौन सा वाला सच्चा है और कौन सा वाला झूठा, इसका पता कैसे लगाया जाए? क्या वाकई प्यार को टेस्ट करने का कोई फॉर्मूला होता है? दिमाग के घोड़े मत दौड़ाइए, जाके amazon prime पे फिल्म देखिए, सारे जवाब मिल जाएंगे। 10 जनवरी को रिलीज हुई तानाजी इसी नाम के वीर मराठा योद्धा की कहानी है जो छत्रपति शिवाजी महाराज की आर्मी के लीडर हुआ करते थे और मुगल फौज के खिलाफ चट्टान की तरह मजबूती से खड़े हो गए थे। कोंढाणा का किला जिसपे मुगल अपना कब्जा जमा कर बैठे थे, उस पर मराठा साम्राज्य का भगवा फहराने का सपना किस तरह सच्चाई में बदला गया था और उदयभान जैसे खतरनाक दुश्मन को किस तरह धूल चटाई गई थी, वो सब कुछ आपको फिल्म में देखने को मिलेगा। तानाजी को आप हॉटस्टार पे देख सकते हो। यकीन मानिए फिल्म को देखने के बाद हिस्ट्री में मौजूद वीर योद्धाओं के लिए आपके दिल में इज्जत डबल हो जाएगी। 10 जनवरी को रिलीज हुई अंजाम पथिरा का कनेक्शन कुछ मिस्टीरियस मर्डर्स के साथ जुड़ा हुआ है, जिसमें भयानक तरीकों से कुछ पुलिस ऑफिसर्स अपनी जान से हाथ धो बैठे हैं। जब राज के ऊपर से पर्दा उठता है तो एक साइको किलर की कहानी सामने आती है जो चेहरे पर अजीब सा डरावना मास्क लगाकर पुलिस वालों के शिकार पर निकल जाता है और हिप्नोटिज्म का सहारा लेकर दिल दहलाने वाले मर्डर्स को अंजाम देता है। फिल्म को आप जियो सिनेमा पे 100% फ्री में देख सकते हो। बेहतरीन मिस्ट्री के पीछे एक खतरनाक पागल किलर आपको राक्षसन जैसी मास्टरपीस फिल्म की याद दिला देगा। 28 फरवरी को रिलीज हुई थप्पड़ सोसाइटी में चलने वाले एक अंधे के कानून को एक्सपोज करने का काम करती है, जिसमें हमेशा लड़कों को लड़कियों से ऊपर समझा जाता है और हर कुर्बानी की उम्मीद सिर्फ लड़कियों की जिम्मेदारी मान ली जाती है। कहानी अमृता की है जो अपने पति के साथ खुशहाली भरी जिंदगी बिता रही है, लेकिन नौकरी का प्रेशर एक दिन पतिदेव को अमृता के ऊपर हाथ उठाने के लिए मजबूर कर देता है। सवाल काफी छोटा है, सिर्फ एक थप्पड़ की वजह से शादी जैसे रिश्ते को तोड़ना कितना सही है या फिर कितना गलत। लेकिन जब गहराई से सोचेंगे तो इस थप्पड़ के पीछे छोटी सोच और भेदभाव का सबूत मिलेगा, जिसका सामना सिर्फ लड़कियां नहीं बल्कि लड़के भी अपनी जिंदगी में हर दूसरे कदम पे करते हैं। फिल्म को आप amazon prime पे देख सकते हो। मुझे नहीं पता कि आप इसको किस चश्मे से देखेंगे, लेकिन फिल्म का मकसद है सवाल उठाना, जो इसने बेहतरीन तरीके से पूरा कर लिया है। तो दोस्तों, टेंशन वगैरह से छुटकारा पाइए और इन मजेदार फिल्मों के साथ थोड़ा सा टाइम स्पेंड करिए। वैसे भी लाइफ का फंडा काफी सिंपल है, कोई भी दिक्कत सिर्फ उतनी बड़ी होती है जितना आप उसको बनाते हो। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.